हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी उमीद करता हूँ सब अच्छे होंगे शुरी धर्तिदन मार्बल में आप सभी कहा स्वागत है यह वीडियो स्टार्ट करने से पहली हमारी जितने भी विवर्स है मैं उनसे माफी चाहता हूँ क्योंकि कुछ टेक्निकल इशूस की वज़े से हम यह वीडियो नहीं अपलोड कर पाए हमने कुछ दिनों पहले एक वीडियो अपलोड की थी जो कि अपने मकराना टाइल्स पे थी वह वीडियो देख के उस पे हमें हमारी वीवर्स ने कमेंट्स किये कि जो मकराना पिंक मार् वो वे किसा दिखता है और वो लगाने के बाद उसका Chining कैसी ओती हो से इसलिए हमने यह वीडियों बनाई उन विइवर्स के लिए ताकि वो देखें और उन्हेंगby पता चले कि मकरणा मार्बल कैसा होता है और वह लगाने के बाद कैसा दिखता है इस वीडियो के end में हम आपको दिखाएंगे कि जो मकराना पिंक मार्बल होता है वो लगने के बाद कैसा दिखता है और उसकी शाइनिंग कैसी रहती है तो end तक बीना इस कीप की है हमारे इस वीडियो के साथ बने रहें ताकि आपको पता चले कि जो मकरणा पिंक मारबल है वो लगाने के बाद कैसा दिपता है इस चैनल के माध्यम से हम मकराना की विडियोज की जितने भी वीडियोज अपलोड करते हैं उनका बस यही मकसद है कि जो कस्टमर्स होते हैं उनको अगर नोलेज नही हो मकराना मार्बल की वो यह वीडियो देखें कि कौन सी मकराना की टैल्स होती है और कौन सी विडियोज हो झाल सामने ये जो आप टल्स देख पा रहे हैं ये मकरणा पिंक की टल्स है इनका यूज हम घर में बोर्डर की रूप में यूज कर सकते हैं कर सादी एंग से लाट कर रहें यूज हम से बिद서 कि कर हैं यूज की की ब Mississippi जैसे कि आप सभी को हमने इस वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि जो मकराना पिंक मार्बल है वो लगाने के बाद कैसा दिखेगा तो आप सभी देख सकते हैं कि मकराना पिंक मार्बल लगाने के बाद उसकी शाइनिंग कितनी रहती है उसकी कितने अच्छे ग्राफ बनते हैं और लगने के बाद वो कितना अच्छा रखता है तो आप सभी देख सकते हैं जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि मकराना का जो पिंक मार्बल है वो लगने के बाद कितना अच्छा दिकर है और उसकी शानिंग कितनी अच्छी आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो मकान के चारो तरफ बोर्डर लगा वाए वो मकराना पिंक का ही है जिनकी टाइल समने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी मकराना पिंक मार्बल में भी आपको इतने प्यारे ग्राफ देखने को मिल सकते हैं जो कि लगाने के बाद कितने सुन्दर लिखते हैं आप देख सकते हैं कि ये ग्राफ कितने अच्छे लग रहे हैं कि अच्छे लगाने आपको जिखाई लगाने कि अच्छे लिखते हैं